नमस्कार दोस्तों, मैं RohanSharma स्वागत करता हूं सभी का आपके अपने चैनल Jyotish and Vastu में। कैसे हैं आप सभी? आज हम यहां पर बात करने वाले हैं सेवेंथ ऑफ नवंबर 2022 के बारे में। 7 नवंबर 2022 का दिन आप सभी के लिए कैसा जाने वाला है, कहां पर आप सभी को सावधानी रखनी है, क्या चीजें आप सभी को करनी है और क्या करने से आप सभी को बचना है, इसके बारे में हम यहां पर बात करेंगे। साथ ही साथ हम बात करेंगे अचूक उपाय के बारे में, एंजल नंबर के बारे में, आज के अफर्मेशन के बारे में और magical time of the day के बारे में, जिसको करने से आप अपने इस दिन को और भी ज्यादा बेहतरीन यहां पर बना सकते हैं। सेवेंथ ऑफ नवंबर 2022 सप्ताह की शुरुआत का दिन है, सोमवार का दिन है और बहुत ही ज्यादा इंपॉर्टेंट दिन यहां पर जाने वाला है। ये जो दिन रहेगा ये पूरा का पूरा दिन आप सभी के इनर पावर को रिफ्लेक्ट करता है, इनर एनर्जीज को रिफ्लेक्ट करता है, इसीलिए ये दिन आप सभी के लिए और भी ज्यादा महत्वपूर्ण हो जाता है। ये जो दिन रहेगा इस दिन में आप सभी किस तरह से अपने आप को स्टेबल रख पाते हैं, किस तरह से अपने आप को आगे ले जाने की कोशिश करते हैं, इसको आप सभी को समझना होगा और अपने ऑरा को जितना स्ट्रांग कर सकते हैं करने की कोशिश करिएगा, क्योंकि आज का जो दिन रहेगा ये आपकी आत्मा से आपको कनेक्ट करने का काम करेगा, आपकी इच्छाओं को पूरा करने का काम करेगा और आप सभी जितना डीपली अपने आप को समझ पाएंगे उतना अच्छे रिजल्ट आपको देखने को मिलेंगे। जी हाँ, आज का दिन जो है वो दिल और दिमाग को बैलेंस करने का दिन है और दोनों को मिक्स करने का दिन है, अपने सबकॉन्शियस माइंड को इंप्रूव करने का दिन है और अपने सबकॉन्शियस माइंड से चीजों को बाहर निकालने का दिन है। बहुत ही ज्यादा शानदार दिन यहां पर दिखाई देता है। सप्ताह की जो शुरुआत रहेगी ये काफी ज्यादा स्लो पेस के साथ रहेगी, मतलब कि बहुत ही ज्यादा धीरे धीरे ये दिन निकलता हुआ नजर आएगा। सोमवार का दिन है बट फिर भी काफी ज्यादा स्लो मूवमेंट यहां पर दिन में देखने को मिलेगा और उस वजह से आप सभी काफी ज्यादा रेस्टलेस थोड़ा सा महसूस कर सकते हैं, इस तरह के योग दिखाई देते हैं, क्योंकि आप सभी की स्पीड और माइंडसेट जो रहेगा वो फास्ट रहेगा बट दिन का जो ऑरा रहेगा वो काफी ज्यादा स्लो रहेगा। इस वजह से चीजें उतनी ज्यादा स्टेबल तरीके से नहीं हो पाएगी जितनी होनी चाहिए और उस वजह से आप थोड़ा सा अपने आप में परेशान महसूस करेंगे। आज का दिन वर्क प्लेस पर काफी ज्यादा इंपॉर्टेंट दिन रहेगा। बहुत आराम से इस दिन को निकालने की जरूरत है, क्योंकि वर्क प्लेस पर कोई ना कोई दिक्कत, कोई ना कोई परेशानी रहेगी जिसकी वजह से आप थोड़ा सा आज परेशान महसूस कर सकते हैं और किसी न किसी से आपकी बातचीत थोड़ी सी बिगड़ जाए, आपका काम थोड़ा सा किसी और की वजह से बिगड़ जाए, इस तरह के योग यहां पर जरूर दिखाई देते हैं। आप सभी को क्या करना है, अपने काम को बिल्कुल भी परेशान ना होने दें, अपने आप को बिल्कुल भी परेशान ना होने दें, इस बात का विशेष ध्यान रखिएगा और जितना हो सके अपने आप को रिलैक्स रखने की कोशिश करें उतना आप सभी के लिए अच्छा रहेगा।
इसके अलावा आज अगर कोई नई अपॉर्चुनिटीज हैं, कोई जॉब इंटरव्यू है आपका या फिर कहीं कोई डील की बात करनी है, आप सभी को पेशेंस के साथ आगे बढ़ने की ज़रूरत है और डबल मेहनत करने की ज़रूरत है, क्योंकि आसान रास्ता नहीं है, अच्छे रिजल्ट नहीं मिलेंगे, ज़्यादा परेशान रहेंगे एंड उसकी वजह से आप सभी को कहीं ना कहीं कोई ना कोई दिक्कत यहाँ पर महसूस ज़रूर हो सकती है। तो छोटी छोटी चीज़ों को बिल्कुल रिलैक्स रखिएगा, बिल्कुल भी परेशान मत होने दीजिएगा और जितना हो सके अपने आप में रिलैक्स रख करके अपने काम को करने की कोशिश करिएगा, उतना ही अच्छे रिजल्ट यहाँ पर आपको देखने को मिलेंगे। इसके अलावा यहाँ पर देखा जाए तो ये जो दिन रहेगा आप सभी के लिए सेहत के लिहाज से बहुत ही ज़्यादा शानदार दिन यहाँ पर जाता हुआ दिखाई देता है। सेहत आपकी डेफिनेटली काफ़ी ज़्यादा अच्छी रहेगी, बट फिर भी आपको ज़रूर कहूँगा कि माइंडसेट थोड़ा सा स्ट्रांग रखिएगा। आप सभी अपने आप को स्ट्रेस में मत आने दीजिएगा और आप सभी को थोड़ा सा ये ध्यान रखना है कि आप अपने दिमाग को बिल्कुल भी परेशान ना होने दें, अपनी बॉडी को बिल्कुल भी स्ट्रेस में ना आने दें, इस बात का विशेष ध्यान रखिएगा ताकि आप सभी को हेल्थ वाइज भी ये दिन नेगेटिव ना लेके जाए। रिलेशनशिप काफी ज्यादा इंपॉर्टेंट दिन है। आज रिलेशनशिप को मेंटेन करने में मेहनत ज्यादा देनी पड़ेगी, खासकर हस्बैंड वाइफ के रिलेशनशिप में और अपने कलीग्स के साथ, अपने बॉसेस के साथ। स्पेशली यहां पर कहूंगा कि अपने बॉसेस के साथ रिलेशनशिप में काफी ज्यादा आपको मेहनत करनी पड़ सकती है। आज कोई ना कोई बात पर या फिर आप कह सकते हैं कि आप कहीं ना कहीं टारगेट पर रह सकते हैं, इस तरह के योग यहाँ पर दिखाई देते हैं। तो इसीलिए अपने वर्क प्लेस को अच्छा करने के लिए, अपने एनवायरनमेंट को अच्छा करने के लिए आपको रेमेडीज आज के दिन जरूर करनी चाहिए, जो मैं अंत में बताऊंगा वो आप आज के दिन जरूर कर लीजिएगा ताकि आपका वर्क प्लेस का एनवायरनमेंट और आपके रिलेशनशिप काफी ज्यादा अच्छे रहे। अब बात कर लेते हैं यहाँ पर देश और दुनिया के बारे में। देश और दुनिया के लिए आज का जो दिन रहेगा वो काफी ज्यादा ओके ओके वाला दिन यहाँ पर जाता हुआ दिखाई देता है। डेफिनेटली कोई ना कोई दिक्कत, कोई ना कोई परेशानी यहाँ पर रहेगी ही रहेगी और साथ ही साथ कोई बड़ी दुर्घटना के चांसेस भी यहाँ पर बनते हुए दिखाई देते हैं। कोई बड़ा एक्सीडेंट हो सकता है या फिर भूमि कंपन जिसको हम भूकंप कहते हैं वो यहाँ पर हो सकता है। इस तरह के योग यहाँ पर जरूर दिखाई देते हैं। हालांकि कोई बहुत बड़ा नुकसान के चांसेस तो अभी नहीं आते, बट फिर भी कैलकुलेशन थोड़ी सी नेगेटिव एंड पर ज्यादा दिखाई देती है। यहाँ पर बात कर लेते हैं राशियों के लिए। राशियों में कौन सी राशि के लिए आज का दिन अच्छा जाता हुआ दिखाई देता है? वृषभ राशि के लिए काफी ज्यादा अच्छा दिन यहाँ पर, मिथुन राशि के लिए काफी ज्यादा अच्छा दिन यहाँ पर दिखाई देता है, तुला राशि के लिए भी काफी ज्यादा अच्छा है, धनु राशि और मकर राशि को भी कहीं ना कहीं बेनिफिट्स मिल जाएंगे। नंबर्स में यहाँ पर बात कर लें तो नंबर एक, नंबर तीन, नंबर पांच, नंबर छह और नंबर नौ के लिए काफी ज्यादा पॉजिटिव दिन है। अल्फाबेट्स में यहाँ पर बात कर ली जाए तो अल्फाबेट्स में A, C, F, M, L, P, R, T, U और Z आप सभी के लिए आज का दिन काफी ज्यादा शानदार दिखाई देता है। अब चलिए बात कर लेते हैं यहाँ पर बर्थडेज के लिए। अगर आज के दिन आपका जन्मदिन है, आपकी एनिवर्सरी है, आपके जीवन का कोई विशेष महत्वपूर्ण दिन है, आप सभी को मेरी ओर से हार्दिक शुभकामनाएं। ईश्वर से यही प्रार्थना करता हूं कि आप सभी का दिन शानदार जाए और आपको किसी भी तरह से कोई दिक्कत, कोई परेशानी महसूस ना हो।
आज अगर आपका जन्मदिन है तो आपके लिए जो आने वाला साल रहेगा ये काफी ज्यादा मौके तो लेकर के आ रहा है, बट बहुत ज्यादा चैलेंजेस भी लेकर के आ रहा है। मतलब कि आने वाला साल आपको बहुत आराम से निकालने की जरूरत है, क्योंकि परेशानियां पहले रहेंगी, हर एक चीज में स्ट्रगल देखने को मिलेगा और उसके बाद ही आपको किसी भी तरह से सक्सेस देखने को मिल सकती है। तो आने वाले पूरे साल को किस तरह से निकालना है, कौन से काम करने हैं, कौन से नहीं करने, सारा प्रॉपर लिस्ट बना के एक प्रॉपर प्लान करके अगर आप काम करेंगे तो आपके काम इजीली पूरे होते हुए नजर आएंगे, नहीं तो कामों में डिफिकल्टीज थोड़ी सी ज्यादा देखने को मिलेगी। अब बात कर लेते हैं यहाँ पर आज के वैदिक उपाय के बारे में। कौन सा वैदिक उपाय आज के दिन आपको करना है जिससे कि आप सभी को बहुत अच्छे रिजल्ट्स यहाँ पर देखने को मिले। नोट कर लीजिए प्लीज आज के दिन आपको क्या करना है। आज के दिन आपको सबसे पहले तो अपने ईश्वर, अपने इष्ट देव, जिसकी भी आप पूजा करते हैं, जिसकी भी आप आराधना करते हैं, उन्हें जरूर याद कर लेना चाहिए, वो आपके लिए काफी ज्यादा अच्छा रहेगा। दूसरी चीज आपको क्या करना है आज के दिन में, सबसे पहले हल्दी के पानी से स्नान कर लीजिएगा। जिस भी पानी से आप स्नान करते हैं उसमें हल्की सी आप हल्दी मिला दीजिएगा तो वो आपके लिए अच्छा रहेगा। और इसके अलावा आप सभी क्या करें, आज हल्दी का टीका भी जरूर लगा दीजिएगा, वो भी आप सभी के लिए काफी ज्यादा अच्छा रहेगा। एंड आप सभी एक बहुत इंपॉर्टेंट चीज आज ध्यान में रखिएगा, अपने वर्क प्लेस पर खास करके अपने कलीग्स के साथ कोई दिक्कत हो जाए, बॉसेस के साथ कोई दिक्कत हो जाए, तो उसको ओवरकम करने के लिए स्पेशली आज आप क्या करें, आप इलायची का इस्तेमाल जरूर करिएगा। अपने पास में इलायची रखिएगा और जब भी कोई बात बिगड़ने लगे, जब भी कोई अनबन आने लगे तो इलायची आप खा लीजिएगा, उससे आपको बहुत अच्छा फायदा देखने को मिल जाएगा। आज के दिन जो एंजल नंबर, जो वैदिक नंबर आपको इस्तेमाल करना है वो कौन सा है वो भी आप नोट कर लीजिएगा। आज का जो वैदिक नंबर रहेगा 96551, बहुत इंपॉर्टेंट नंबर है, बहुत पॉजिटिव नंबर है और ये नंबर आप सभी को आज बैलेंस करता हुआ नजर आएगा। आज का मैजिकल टाइम भी आप नोट कर लीजिए जो कि काफी ज्यादा अच्छा रहेगा। आज का मैजिकल टाइम रहेगा, शाम का समय रहेगा थोड़ा सा पांच बजकर पचास मिनट से लेकर के छह बजकर पैंतालीस मिनट तक का समय जो है वो काफी ज्यादा अच्छा समय है। इस समय में अपने कामों को सुधारने की कोशिश करिएगा, अपने कामों को बिगड़ने से बचाने की कोशिश करिएगा और साथ ही साथ कोई भी अच्छा काम इस समय में जरूर कर लीजिएगा, उससे आपको बहुत अच्छे रिजल्ट यहाँ पर देखने को मिल जाएंगे। आज के दिन में जो अफर्मेशन, जो वैदिक अफर्मेशन आपको यूज करना है वो कौन सा है वो भी आप नोट कर लीजिएगा। बहुत ही ज्यादा अच्छे रिजल्ट्स यहां पर आपको देखने को मिलेंगे। आज का अफर्मेशन रहेगा I manifest perfect health and a good money in my life. I manifest perfect health and good money in my life, ये आपको बोलना है। और जब भी आप ये चीज बोलेंगे, जब भी आप ये अफर्मेशन रिकॉल करेंगे तो समय अपने आप को स्ट्रांग महसूस करिए और अपने आप को एक हेल्दी और वेल्दी महसूस करिएगा, तो ये आप सभी के लिए काफी ज्यादा अच्छा रिजल्ट देता हुआ नजर आएगा। उम्मीद करता हूं कि पूरा दिन आप सभी का शानदार जाएगा और आप सभी स्वस्थ रहेंगे, सुखी रहेंगे और अपने परिवार को सपोर्ट करते हुए नजर आएंगे। वीडियो को लाइक कर दीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा, बेल आइकन पे जरूर से क्लिक करिएगा। इसके अलावा कुछ भी पूछना चाहते हैं, कुछ भी जानना चाहते हैं, अपने बारे में कुछ समझना चाहते हैं, आप मुझसे संपर्क कर सकते हैं। मैं पूरी पूरी कोशिश करूंगा आप सभी की हर संभव मदद यहां पर कर सकूं। धन्यवाद।